मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और sachin pilot की खींचतान के कारण मंत्रिमंडल विस्तार से लेकर congress की ग्रासरूट नियुक्तियां तक अटकी हुई है, लेकिन संगठन को लेकर अब नोटिस बदलने की शुरुआत हो गई है। congress प्रदेश अध्यक्ष ने sachin pilot को लेकर जिस तरह के जेस्चर्स दिए हैं, उससे congress के हलकों में नए सियासी समीकरण बनने का संकेत माना जा रहा है। प्रदेश congress मुख्यालय में राजीव गांधी के जीवन पर आधारित वीडियो रिलीज करने के मौके पर जिस तरह congress प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह dotasra ने sachin pilot को महत्व दिया, वह बदलते समीकरणों की तरफ इशारा है। राजीव गांधी के जीवन पर आधारित शॉर्ट वीडियो फिल्म को dotasra ने sachin pilot से जारी करवाया। इसके बाद पायलट, dotasra और सरकारी मुख्य सचेतक महेश जोशी को मिलाकर तीनों नेता मंच पर बैठे। dotasra ने जिस तरह sachin pilot को अहमियत दी, उसे congress के जानकार स्वाभाविक नहीं मान रहे हैं। इसे भावी सियासी समीकरणों की आहट के तौर पर भी देखा जा रहा है। राजीव गांधी की जयंती पर प्रदेश congress मुख्यालय में पंद्रह अगस्त को जिस जगह मुख्यमंत्री ने स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ा वीडियो रिलीज किया, उसी जगह ठीक पांच दिन बाद sachin pilot से राजीव गांधी के योगदान पर वीडियो जारी किया। congress के हलकों में इसकी खूब चर्चाएं भी हुई। वहीं sachin pilot से प्रदेश अध्यक्ष dotasra ने वीडियो जारी करवाया, लेकिन जब इस कार्यक्रम को लेकर प्रदेश congress कमेटी का प्रेस नोट जारी हुआ, उसमें केवल गोविंद सिंह dotasra का ही नाम था। sachin pilot और महेश जोशी के नाम वीडियो करने वाले में था और प्रेस नोट में भले पायलट का नाम नहीं दिया हो, लेकिन पी सी सी में पायलट को महत्व मिलने के पीछे सियासी समीकरण जिम्मेदार है। वहीं बता दें कि sachin pilot को जिस तरह पी सी सी के कार्यक्रम ने तरजीह दी गई थी, वैसे ही राजनीतिक प्रेक्षक उसके पीछे पंचायती राज चुनावों को भी एक कारण मान रहे हैं। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए S P N nine news के साथ।